नमस्कार अदर हम डिसक्सकर करेंगे गीराज पत्त्र का जो कि हिमाचल प्रतेश की सबताहिक पत्रिका है तो देखिए ये अगस्त महीने का हमारा सेक्ड पार्ट जो था सेक्ड पार्ट की ये हमारी सेक्ड आडिशन है क्योंकि second part जो इस बार आया था वो काफी बड़ा था तो दो part में मैंने उसको divide किया है second part का ये second edition हम discuss कर रहे है first part और हिमाचल की जीके और other important जितने भी notification ये questions है वो सभी आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएंगे आप telegram channel हमारा join कर सकते हैं चलिए discuss करते हैं आज की वीडियो का first question सबसे पहला question जो हमारे पास है वो है लोहल्स पिपल मेट प्रैसर ओन अटल बिहारी वाचपेज फ्रेंड तो बिल्ट दा कंस्ट्रक्शन ओफ रोतांग टनल his name is तो लोहल्स पित्ती के लोगों ने अटल बिहारी वाचपेज के मित्तर पर रोतांग सुरंग के निर्मान का प्रस्ताव रखने का दवाब बनाया था उनका क्या नाम था लेखिए उनका नाम था अरजुन गौपाल option C जो है वो सहीं ये एक नया question है रोतांग टनल से related और काफी important question भी है अगर कोई यहां से कुछ important जानकारी आपको पता होने चाहिए यहां से जो जानकारी है वो इस तरह से है कि लोहल के लोगों ने जो है जो पूर प्रधान मंत्री थे अटल बिहारी वाजपई उनके एक खास मित्तर थे जिनका नाम था अरजुन गौपाल अरजुन गौपाल के उपर उनने दवाव डाला कि वो अटल बिहारी वाजपई के समक्स जो रोतांग टनल है उसके निर्मान की प्रस्ताव रखा जाए फिर इस बात को ध्यान में राते हुए 2000 में वर्स 2000 में अरजुन गौपाल ने अपने दो मित्तर जिनका नाम था छेरिंग दोरजे और अभेचन इन दोनों के साथ जो था अटर विहारी वासपे के साथ दिल्ली में जाकर जो था वो मुलाकात की और ये जो सुरंग है रोतांग सुरंग इसके निर्मान की प्रियोजना पर चर्चा की पिर उसके बाद ही इसके कंस्रक्शन का काम जो था वो चला था अब रोतांग टनल के बारे में भी एक वार हम slash कर लेते हैं देखो रोतांग टनल जो है इस टनल के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये टनल जो है 8.8 km लंबी है और 10.5 मीटर चौड़ी है इस सुरंग के बारे में एक और बात ये है कि ये 3000 मीटर की उन्चाई पर बनने वाली देश की पहली ऐसी सुरंग है अब इस टनल का कारे जो है वो लगवग कंप्लीट हो चुका है प्रधार मंत्री नरेंदर मुदी इसका उधगाटन करेंगे तो यहां से एक और बात आप याद रखे कि जब ये टनल का काम चल पड़ेगा मतलब आवाज आही यहां से स्टार्ट हो जाएगी तब मनाली से किलंग के बीच की दूरी जो है वो 46 किलोमेटर कम हो जाएगी यह जानकारी तो आप यहां से याद रखेगा अब एक और important बात इस टनल के जो है वो दो बिंदू है एक तो है दक्षिन छोड जहां से दक्षिन छोड शुर होता है उस जगह का नाम है धुंदी धुंदी नाम आप याद रखेगा और दूसरा छोड जहां पर समापत होता है उस स्थान का नाम है तेलिंग तो ये दो नाम आप याद रखेगा धुंदी और तेलिंग ये दो नाम है ये दोनों ही नाम important है धुंदी और तेलिंग तो आपको यहां से क्या गया याद रखना है एक तो रोतांग टनल की basic information उसके बाद जो अटल वियारिवाजपई के friend थे अरजुन गुपाल उनका नाम और अरजुन गुपाल के साथ दो और लोग गई थे छेरिंग दोर्जे और अभ्यचन उनका नाम और उसके बाद आप बेसिक बेसिक चीज़ें आपको अठल सुरंग के बारे में याद रखनी हैं काफी important जानकारी थी I think यह question पहले mains के exam में पूछा जा चुका है काफी साल पहले पूछा जा चुका है next question next question है about 1912 which revolutionary from mandi place left the teacher's job to visit America and Japan band抚ोदे थी मैं अजहरी में में 12 के आसपास मंडी के किस क्रांथी कारी ने अध्यापक की नुक्री चोड़ अमेरीका और जिपान का अध्यापक की भ्रमन किया था मंडी के एक ऐसे क्रांथी का राम आपशिन ए ज says it अगर बात करें, हर देव राम की, तो देखो, हर देव राम ने। अमरिकों जेपैन का भ्रहमन किया था, about 1912, उन्होंने तो açõesपशन नी canогन किया था, 1914 में जो था, ये क्रांथी-काली बनकर भारत लॉट कहे, अग इनकी भेंट जपान से जो था वो इन्होंने क्या क्या है जपान से संघाई में हार्देव ने जो था वो गदर पार्टी के नेता थे मत्वरा सीक्षेंग उनसे इन्होंने भेट की और खुद को जबाओ गदर पार्टी के अधीनिए ले आये उसके बाद 1914 में ये करांतिकारी बनका जो था वो मंडी लोट गए थे यहां पर आकर इन्होंने गदर की गूज, गदर संदेश, अलाने जंग जैसी पत्रिकाइम भी जो था यहां पर मिलने लगी थी इनके आने के बाद अगर मंडी की ही अगराब बात करेंगे तो मंडी के कुछ ग्रांतिकारी हैं जैसे रानी खेरनगड़ी रानी खेरागड़ी को जो था वो ललिता कुमारी के नाम से जाना जाता था ये भी एक important role इन्होंने यहां इस टाइम निभाया था अगर रानी ललिता कुमारी के आप बात करेंगी तो इनको बात में चलकर देश निकाला दे दिया गया था और हरदेव राम जो थे इनके घर में एक बार पुलिस ने 8 मार्च 1915 को चापा मारा प्रन्तु हरदेव राम जो था वो शिमला के पहाड़ों से होते हुए बद्रिनाथ जा पहुंचे और उसके बाद गंगोत्री तकी जा पहुंचे थे वहाँ पर इन्होंने स्वामी भूपानन महरात से जो था वो दिक्षा ली थी तो ये आप याद रखेगा हरदेव राम के बारे हरदेव राम भी एक important personality है इन्होंने भी काफी important role जो था वो अदा किया था नेक्स्ट कोईशन देखते हैं अच्छा एक और बात अगर आपको वीडियो helpful लगते हैं तो वीडियो को share जूर किया किजिए अपने जितने भी WhatsApp या फिर Facebook टेलिग्राम जितने भी ग्रूप हैं उन पर वीडियो को share जूर करें और वीडियो को like करना ना भूले नेक्स्ट कोईशन देखते हैं नेक्स्ट कोईशन है और बात में फांसी की सजा जो थी वो सुना दी गई थी इनके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी आपको पता हونे चाहिए हिर्दा राम को जो था वो भाई हिर्दा राम के नाम से जाना जाथा था मंडी में गदर पार्टी के सक्रिये एक कार्य करता थे 1940 में इन्होंने क्या क्या अमरित्सर ये चले गए जब ये अमरित्सर चले गए तो यहां पर इन्होंने रासप्यारी बोस महतुरा सिंग को करतार सिंग सराबा भाई परमानांत के साथ भेंट की और इन्होंने यहां पर बंब बनाने का प्रसिक्षन जो था वो लिया अब बंब बनाने का प्रसिक्षन जब इन्होंने लिया तो एक वार यह पुलिस के हाथों पकड़े भी गए तो 26 अप्रेल 1915 को ल परन्तु हिर्दाराम की पतनी थी सरला देवी, हिर्दाराम की पतनी सरला देवी ने एक अपील की थी जिसमें इनकी फांसी की सजा को अजीवन कारवास में बदलने की बात कही गई, और इनकी जो ये कारवास थी वो अजीवन कारवास के रूप में बदल दी गई थी, मतलब इनको फांसी की सजा तो सुनाई गई परंदू बाद में उसको अजीवन कारवास में बदल दिया गया यह आप याद रखिएगा और इन्हें जो था वो काले पाने की सजा दिया गई थी इन्हें अंडमान भेज दिया गया था यह जितनी भी जानकारी है यह गिरी राज पत्रिका में सारी की सारी आई थी मैं यहां से आपको डेटेल में समझा रहा हूँ तो आई होब कि आप लोग यहां से एक बार भी अगर आपने इसको पढ़ा है तो अभी आपको यह इजीली समझ जा जाएगी तो यह तो इनके बारे में हो गया अब आप इन दोनों ही प्रिसनल्टीज के बारे में याद रखेगा हिर्द्याराम हो गया और हर्देव हर्देव हो गया जो हमने उपर पढ़ा हर्देव राम इन दोनों के बारे में याद रखेगा उसका नाम था क्या मंसूर विला option D जो है वो सही answer मंसूर विला नाम था अब राजकमारी अमरित कौर कौन थी राजकमारी अमरित कौर जो थी वो भारत की जो थी वो पहली महिला स्वास्थे मंतरी थी ये भी आप याद रगे का वो कि भारत की पहली महिला स्वास्थे मंतरी जो थी वो कौन थी अब इसके अलावा आप क्या याद रखेंगे इसके अलावा आप याद रखेंगे कि दो को चार से पांच सेतंबर 1939 के दोरान जो महात्मा गांधी से मिला आए थे तो राजक्मारी अमरित कौर के समरहिल निवास जिसका ना मनसूर विला या मनोर विला भी इसको कहा जाता है यहां पर वो रुके थे और यहां पर यह अधिकांस समय जो था अपना भजन किर्टन क करने में बिता दे थे इसके बाद महात्मा गांधी कहीं बार यहां पर आई थे 1940 में आई थे 1945 में आई थे 1946 में आई थे अगर प्रिजेंट टाइम में आप याद बात करेंगे इस मनसूर या मनोर विला की तो यह जो है यह भवन अखिल भारतिया आयरुग्यान संस्तान के अधिन भी आ गया है इसके अधिन आ गया है अखिल भारतिया आयरुवैदिक संस्तान के अधिन यह आ गया है तो यह आप याद रखेगा राजकमारी अमृत कौर के बारे में इनका जो रेजिदेंस था सम्हिल में उसके बारे में बाकी जो महात्मा गांधी से एक वीडियो है वो हमने अलग से भी बना रखी है इसमें महात्मा गांधी जब जब भी सिमला आये थे उनके सारे दोरे बताए गए हैं तो यह वीडियो का लिंक मैं आपको उच्छे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूंगा description box में जाएए इस वीडियो को भी आप देख सकते हैं महात्मा गांदी के जो विजीट थे उन सभी के बारे में देखो अगर आपने चैनल को subscribe और bell icon को press किया है तब आपको ये सभी notification जो है वो time to time मिलती रहती है तो इसलिए चैनल को subscribe और bell icon को press करना ना मुले next question next question है when was the conference took place in घर्गदी वाला where बाबा कांसी राम was called as पहाड़ी गांधी तो गदरी वाला में conference कब हुई थी जिसमें बाबा कांसी राम को पहाड़ी गांधी कहा गया तेको ये conference कब हुई थी इस conference के बारे में आपको पतावना चाहिए ये conference 1937 में हुई थी consumption option B जो है वो बिल्कुल सही answer है ये गदरी वाला जो है ये होश्यारपूर में पढ़ता है 1937 में यहां पर conference हुई थी और पंडित जोहरलाल नहरू के द्वारा बाबा कांसी राम को पहाड़ी गांधी कहकर जो था वो फुकारा गया था आपको पता है कि बाबा कांसी राम को पहाडों का बुल्बल या बुल्बल ए पहाड भी कहा जाता है बाबा कांसी राम को सरोजनी नाइडू के दारा जो था वो बुल्बल ए पहाड भी कहा गया था सरोजनी नाइडू ने क्यों इन्हें ये उपाद्य दी थी क्योंकि देश प्रेम के गीत ये गाते थे और कवीताओं के कारण इनको देश के प्रेम के इन्होंने गीत गाय भी थे लिखे भी थे और कवीताओं इन्होंने गाय भी थी लिखी हुई थी इसलिए इनको बुल बुल ए पहाड भी सरोजनी नाइडू के द्वारा कहा गया सीव कुमार सार्दा इन दोनों न जो था वो जो एक लड़ाई चली थी सुतंतरता संग्राम की उसमें जो संगर्स हो रहा था उस संगर्स में लोगों ने भाग लिया बाबाजी के ध्यान के बाद तो यह आप इनके बारे में याद रखेगा यह देखिए छोटी-छोटी जा सन 1857 के स्वतंतरता संग्राम में कीस देशी रियासत ने तटस्ता का द्रिश्टी कोण अपनाया तो आपको पता है बुसहर रियासत आप्शिन डी जो है वो सही अनसर है यह आप सभी को पता है आप कमेंट करके बता देजिए उस समय बुसहर के राजा कौन थे अब देखो यह 1857 का विद्रो हो रहा था बुसहर ने यहां पर साथ देने से जो था वो साफ इनकार कर दिया अब बुसहर के राजा समसेज सिंग की स्वरान थे इन्होंने क्या किया इन्होंने एक अपना पक्स रखती है कि भई हम साथ नहीं देंगे उस समय डिप्टी कमिशनर थे वि लॉरेंस थे उन्होंने ऐसा करना उचित नहीं समझा और इस मामले को जो था उन्होंने रफा दफा कर दिया था एक और बात यह भी कही जाती है कि इन्होंने इस लिए भी किया क्योंकि जब 1857 का विद्रो हो रहा था तो उस तमय जो था यह जो तीब का रोड है इसकी कंस् सक्षन चल रही थी उसमें बुसहर जो था फिर अर्चन ने अड़ा सकता था अब जब मंडी में 1857 का विद्रू हुआ तो मंडी की किरांती मंडी मतलब जब मंडी रियासत थी वहाँ पर वजीर गोशाओं जो था वो राज्य को मालकदर्शन कर रहे थे उस समय मंडी के राज नालागड के किले में अंग्रेजों ने अपने हथियार रखे थे और गोल अबारू जो था उन्होंने रखा था 16 माई 1857 को कैप्टन डी बिरिगर्ज ने और डिप्टी कमिशनर जो थे विलियम है इन्होंने कुछ लोगों को जो था इस नालागड के किले में भेजा कि आप जाइए यहां से और हथियार लेकर आईए इन सैनिकों को जो था मलोन के किले में जो था निकलते हुए उस ताइम वहां के स्थानिये लोगों ने घेर लिया और बाहर जाने नहीं दिया और 11 मई 1857 को जो था नहान में उस ताइम स्रिमौर बटालियन को जो था अंबाला जाने के निर्देश दिये गए थे परन्तु उस ताइम गुर्खा सैनिक हुआ करते थे और गुर्खा सैनिकों ने जाने से इंकार कर दिया क्योंकि चर्बी वाले कार्तुस जो थे उस अंबा भागल जुबल हंडूर के उन्थल बलसन कोटी धामी भज्जी इन सभी ने जो था वो अंग्रेज्जों को अपने यहां सरन दी तो यह आप याद रखिएगा फिर कुछ लोगों को उराज्जा की उपाधी दी गई कुछ लोगों को राना की उपाधी दी गई ये स प्रसिक्सकों वो प्रसिक्सार्थियों को प्रतिमा कितने रपए दिये जाते हैं तो जो प्रसिक्षक होते हैं और प्रसिक्सार्थी होते हैं उनको प्रती मंत जो है प्रते एक महीने दिये जाता है ऑप्शन सी 7500 और 3000 पया अब यह जो प्रसिक्षक होते हैं जो टीचर होत इसमें होगता क्या है देखे इस योजना के तहर जो जो है वो प्राचीन वो पारंपरिक हिमाचली कला जैसे हर्स्ट कला होगी हर्स्ट सिल्प हो गई स्थानी कला क्रिफिया हो गई लकड Attu सिल्प हो गई ऐसी कलाइं जो है उनको तीन हजार प्या जो है वो दिया जाता है ये थोड़ी सी जानकाली भी गिराज पत्रिका में आई थी इसके बारे में तो ये भी आप याद रखे वैसे पहले हम इसको डिसकस भी कर चुके हैं काफी बार आप लोगों के लिए जो आज का क्वेशन है वो है हिमाजल प्रदेश सरकार द्वारा क्रिसकों को सिंचाई के लिए कितने रपे प्रती यूनिट बिजली प्रदान की जाती है आपके चार आप्शन है पिछले कल ही हमने इंगिराज का जो अडिशन था उसमें डिटेल में इसकोईशन को पड़ा था तो अपना अंसर कमेंट करके जुरूर बताएं तो देटस अल फॉर तोड़े थेंक यू फर वाचिंग दा वीडियो